Hello everyone, welcome to my channel Anurag Yt edit. जैसा कि आपको ज्ञात है कि टीजीटी की आपकी क्लासें स्टार्ट हो चुकी हैं। आपका चैप्टर वन, जैसा कि ये आप टीजीटी का सिलेबस देख सकते हैं, ये टीजीटी का संपूर्ण सिलेबस है। इसमें से जो इसका चैप्टर वन था, अर्थात सिंधु घाटी, सिंधु सभ्यता की कला, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो, ये चैप्टर आपका समाप्त हो चुका था। साथ में इस चैप्टर के जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और इस चैप्टर के जितने भी एमसीक्यू थे उनको भी कंप्लीट करवा दिया गया था। आज की क्लास में यहाँ पे हमारा नेक्स्ट चैप्टर था जो कि था भारत के प्रागैतिहासिक कला केंद्र, जैसे जिसमें से मिर्जापुर, भीमबेटका, रायगढ़, बांदा, पंचमढ़ी, होशंगाबाद, ये सभी प्रागैतिहासिक कला के केंद्र थे। इस चैप्टर को भी आपको विस्तृत रूप से कंप्लीट करवा दिया गया है। इसके बाद इस चैप्टर के जितने भी एमसीक्यू हैं, अर्थात साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, जो कि टीजीटी में ही नहीं बल्कि PGT art, KVS art, D triple S B art में पूछे गए प्रश्नों को आज यहाँ पे देखेंगे। इस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी प्रश्न आपके किसी भी परीक्षा में पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को आज के इस क्लास में कवर करेंगे। तो आप सभी लोग अंत तक इस क्लास को जरूर देखिएगा और सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा। शुरू करते हैं। भारतीय प्रागैतिहासिक कला का पहला प्रश्न आप स्क्रीन में देख सकते हैं। प्रश्न है, प्री हिस्टोरिक पेंटिंग पुस्तक के लेखक कौन है? प्री हिस्टोरिक जो पेंटिंग पुस्तक थी इसके लेखक कौन है? Option A William Faulkner, option B Piggott, option C Baldrick, option D Lawrence Kohlberg. तो याद रखिएगा प्री हिस्टोरिक पेंटिंग जो पुस्तक है इसके लेखक हैं बार्ड्रिक। बार्ड्रिक ने प्री हिस्टोरिक पेंटिंग लिखी थी। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। याद रखिएगा प्री हिस्टोरिक पेंटिंग जो पुस्तक है ये उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में एलन हॉटन बार्ड्रिक महोदय ने किया था। अर्थात बार्ड्रिक का पूरा नाम एलन हॉटन है और इस, इस पुस्तक की रचना इन्होंने उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में की थी। नेक्स्ट प्रश्न आप स्क्रीन में देख सकते हैं, चाक का महत्वपूर्ण आविष्कार कब हुआ था? ऑप्शन ए ताम पाषाण युग में, ऑप्शन बी नौ पाषाण युग में, ऑप्शन सी मध्य पाषाण युग या ऑप्शन डी पूरा पाषाण काल में। तो याद रखिएगा चाक का आविष्कार, साथ में पहिए का आविष्कार और आग का प्रयोग, इनकी जो खोज थी ये सभी नौ पाषाण काल में हुए थे। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट प्रश्न है, तराशे गए चमकीले हथियारों के औजार कहाँ प्रयोग किए गए हैं? ऑप्शन ए पुरा पाषाण काल, ऑप्शन बी मध्य पाषाण काल, ऑप्शन सी नौ पाषाण काल, ऑप्शन डी ताम पाषाण काल। याद रखिएगा तराशे गए चमकीले हथियार या फिर इसी में दूसरा शब्द आता है पॉलिशदार हथियार, इनका प्रयोग किस काल में हुआ था? तो याद रखिएगा तराशे गए चमकीले हथियार या पॉलिशदार जो हथियार थे इनका प्रयोग नौ पाषाण काल में हुआ था। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में मध्य पाषाण काल कब से कब तक माना गया?
Option A 2000 BC, option B 4000 BC, option C 6000 BC, option D 1000 BC. तो याद रखिएगा, भारत में मध्य पाषाण काल का समय 6000 बीसी माना गया है, जबकि एनसीईआरटी में ये समय आपका 9000 से लेकर 4000 के मध्य तक इस समय को माना गया है। तो दोनों पॉइंट याद रखिएगा, भारत में मध्य पाषाण काल का समय 6000 बीसी माना गया है और एनसीईआरटी बुक में ये समय आपको 9000 से 4000 बीसी मिलेगा। नेक्स्ट प्रश्न है, चित्रित शैलाश्रय लखू उडियार कहाँ पर स्थित है? ये जो लखू उडियार है ये कहाँ स्थित है? Option A Uttarakhand, option B Uttar Pradesh, option C Madhya Pradesh, option D Bihar. याद रखिएगा लखू उडियार उत्तराखंड में स्थित है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। लखू उडियार से कुछ महत्वपूर्ण या, पॉइंट याद रखिएगा। लखू उडियार उत्तराखंड में स्थित है। लखू उडियार गुफाएं उत्तराखंड के अल्मोड़ा जिले में सुआल नदी के तट पर बरेछिनिया गांव में स्थित हैं। गुफाओं की दीवारों पर काले, लाल और सफेद रंग की उंगलियों से बनाई जानवर, मनुष्य और टेक्टिफॉर्म को चित्रित करने वाले चित्र मिले हैं। कुछ जानवरों के यहाँ पे रूपांकन भी हैं, उनमें से एक लोमड़ी के समान है। लहरदार रेखाएं, आयत से भरी ज्यामितीय डिजाइन और बिंदुओं के समूह यहाँ देखे जाते हैं। लखू उडियार या लखू दियार का अर्थ होता है एक लाख गुफाएं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि लखू उडियार कहाँ पे स्थित है, तो ये उत्तराखंड में स्थित है। और लख-, लखू दियार, इसी को लखू दियार भी कहते हैं, ये अल्मोड़ा जिले में सुवाल नदी किनारे बरछेनिया गांव में स्थित है और इसका अर्थ होता है एक लाख गुफाएं। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय कला का मूल प्रेरणा स्रोत क्या है? ऑप्शन ए धर्म, ऑप्शन बी लोक जीवन, ऑप्शन सी प्रकृति, ऑप्शन डी भव्यता। भारतीय कला का जो मूल स्रोत है वो है धर्म। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय चित्रकला का उद्भव कहाँ से हुआ? ऑप्शन ए चित्रकला, ऑप्शन बी चट्टान चित्रकारी, option C scroll, option D भित्ति चित्र। तो भारतीय चित्रकला का उद्भव अर्थात प्रागैतिहासिक काल में जो चित्र थे वो हमें किसमें बने हुए मिले हैं? तो ये चित्र हमें शिला चित्र अर्थात चट्टानों में चित्र बने हैं, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट प्रश्न है, उत्तरकाशी की हुडली गुफा के शैल चित्र में किस रंग का प्रयोग किया गया है? उत्तरकाशी की जो हुडली गुफा है इसके जो शैल चित्र मिले हैं इसमें किस रंग का प्रयोग किया गया? ऑप्शन ए नीले, ऑप्शन बी सफेद, ऑप्शन सी लाल, ऑप्शन डी पीले। तो हुडली गुफा में सफेद रंग का प्रयोग किया गया है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से प्रागैतिहासिक गुफा चित्रों की महत्वपूर्ण विशेषताएं कौन सी हैं? जो प्रागैतिहासिक गुफा चित्र थे इनकी विशेषताएं कौन सी हैं? ऑप्शन आ आत्मसंतुष्टि और भावों की अभिव्यक्ति दूसरों तक पहुंचाना।
ऑप्शन बी अपनी सरल व प्रसन्नतापूर्ण प्रकृति को व्यक्त करना, ऑप्शन सी अपनी आस्था और विश्वास की कहानी बताना, ऑप्शन डी उक्त सभी। तो जो प्रागैतिहासिक गुफा चित्रों की महत्वपूर्ण विशेषताएं वो है आत्मसंतुष्टि और भावों को अभिव्यक्त दूसरों तक पहुंचाना, साथ में अपनी सरल व प्रसन्नतापूर्ण प्रकृति को व्यक्त करना तथा आस्था और विश्वास की कहानी बताना। ये सभी प्रागैतिहासिक गुफा चित्रों की महत्वपूर्ण विशेषता थी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट प्रश्न है, मानवों द्वारा घर बनाने की कला का प्रारंभ किस काल में हुआ? ऑप्शन ए पुरापाषाण युग, ऑप्शन बी मध्य पाषाण युग, ऑप्शन सी नवपाषाण युग, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। मानव द्वारा घर बनाने की कला का आरंभ नवपाषाण काल से हुआ। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। नवपाषाण काल से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट याद रखिएगा कि इसका समय दस हजार ईस्वी पूर्व से लेकर पाँच हजार ईस्वी तक माना जाता है। किसी किसी बुक में दस हजार से लेकर आपको तीन हजार मिलेगा, लेकिन अधिकतर बुक में आपको दस हजार से लेकर पाँच हजार तक समय माना गया है। नेक्स्ट पॉइंट है, नवपाषाण काल का मानव खाद्य संग्राहक न होकर खाद्य उत्पादक बन गया था। अर्थात पूरा पाषाण काल का जो मानव था वो खाद्य संग्राहक था, अर्थात भोजन की खोज में इधर उधर भटकता रहता था। किंतु नवपाषाण काल में मानव जो था वो खाद्य संग्राहक न होकर खाद्य उत्पादक हो गया था, अर्थात वो स्वयं भोजन यहाँ पे उत्पन्न कर सकता था। नेक्स्ट है, कृषि का आविष्कार कर लिया था, जिसके कारण मानव में स्थायी निवास की प्रवृत्ति का विकास हुआ और स्थायी घर बनाकर रहने लगा। पूरा पाषाण काल में जो मानव था वो अस्थायी था, अर्थात भोजन के लिए वो एक स्थान से दूसरे स्थान तक भटकता रहता था। किंतु नवपाषाण काल में जो मानव था उसने कृषि का आविष्कार कर लिया था, जिसके कारण मानव ने स्थायी आवास भी बना लिया और स्थायी घर बनाकर वहां पे रहने लगा था। नेक्स्ट पॉइंट है, पहिए का आविष्कार नवपाषाण काल में हुआ, साथ में मिट्टी के बर्तन बनाने का प्रारंभ भी नवपाषाण काल से ही हुआ था। नेक्स्ट है, पत्थर के औजारों में पॉलिश लगाने का आविष्कार नवपाषाण काल से हुआ था। जो पत्थर के औजारों में पॉलिश लगाते थे या फिर चमकदार जो पत्थर बनाते थे उसका भी आविष्कार नवपाषाण काल में हुआ था। नेक्स्ट पॉइंट है, पुरापाषाण काल का मानव शिकारी एवं खाद्य संग्राहक था। जो पुरापाषाण काल का मानव था वो शिकारी था और खाद्य संग्राहक का अर्थ है भोजन के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान भटकता रहता था। नेक्स्ट है, पुरापाषाण काल का मानव को पशुपालन व कृषि का ज्ञान का अभाव था, अर्थात पुरापाषाण काल का मानव न ही पशुपालन करता था और न ही कृषि करता था, जबकि नवपाषाण काल का मानव पशुपालन और कृषि दोनों करना आरंभ कर दिया था।
नेक्स्ट है, पशुपालन का प्रारंभ मध्य पाषाण काल से माना जाता है। जो पशुपालन था वो मध्य पाषाण काल से ही स्टार्ट हो गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रागैतिहासिक कला का मुख्य विषय क्या था? जो प्रागैतिहासिक कला थे इसका मुख्य विषय या फिर विषय वस्तु क्या थी? ऑप्शन ए प्रकृति दृश्य, ऑप्शन बी शिकार दृश्य, ऑप्शन सी पर्वतीय दृश्य, ऑप्शन डी मानव कृतियां। प्रागैतिहासिक जो चित्र हमें मिले हैं उनमें जो मुख्य विषय थी या उनकी जो विषय वस्तु थी वो थी शिकार दृश्य अर्थात आखेट। आखेट को ज़्यादातर चित्रों में दर्शाया गया है, इसलिए प्रागैतिहासिक कला का जो मुख्य विषय था वो आखेट या फिर शिकार दृश्य था।